Welcome to Radon Entertainment मैं हूँ आपकी दोस्त, आपकी होस्ट रोज़ी अली। दुनिया में बहुत सारे देश हैं जिनका अपना एक कानून है, अपना एक पार्लियामेंट है, अपनी एक संसद है, जहाँ बैठकर देश को चलाने की चर्चा की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं भारतीय पार्लियामेंट जो है, जो हमारा संसद भवन है वो किस तरह से है, कैसे बना हुआ है और इसके क्या खासियत है? अब आप सोच रहे होंगे हम अचानक से आपको संसद भवन की खासियतें क्यों गिनाने लगे। तो आपको बता दें, इसके पीछे असल वजह यह है कि हमारे संसद भवन में उल्टे पंखे लगे हुए हैं। जी हाँ, अगर आपको कभी जाने का मौका मिले या फिर संसद भवन की कोई वीडियो देखने का मौका मिले तो ज़रूर देखिएगा और गौर कीजिएगा कि संसद भवन में जो पंखे लगे हुए हैं वो उल्टे लगे हुए हैं। उसे देखकर आपको हैरानी होगी और आप सोच में पड़ जाएंगे कि इतना बड़ा संसद भवन जहाँ बैठकर देश चलता है, देश के कानून बनते हैं और चर्चा होती है, पक्ष विपक्ष बैठता है, आखिर संसद भवन को बनवाने वाले ने ये उल्टे पंखे क्यों लगवा दिए? जी हाँ, इन उल्टे पंखे लगवाने के पीछे एक बड़ी वजह थी और ये क्यों लगवाए गए इसके पीछे भी एक बड़ा कारण था और इसके पीछे की कहानी इतनी दिलचस्प है जिसे जानकर आपको हंसी भी आ जाएगी और आप हैरान भी पड़ जाएंगे कि इतने बड़े आर्किटेक्ट ने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी। तो चलिए आपको बताते हैं कि भारतीय संसद भवन में उल्टे पंखे क्यों लगे हुए हैं और कब से लगे हुए हैं और इन्हें क्यों नहीं हटाया गया है।
आपके हमारे घरों में पंखे तो लगे ही होते हैं और कैसे लगे होते हैं? जाहिर है छत के नीचे की तरफ ये लटके हुए होते हैं, लेकिन हमारे देश की संसद में जो पंखे लगे हुए हैं वो सारे के सारे उल्टे हैं। हमारी संसद के सेंट्रल हॉल में उल्टे पंखे लगे हुए हैं। अगर आप पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल की कोई तस्वीर या वीडियो देखेंगे तो ये आपको साफ तौर पर नजर आएंगे उल्टे चलते हुए। अब आप सोचेंगे कि इसके पीछे की वजह क्या है। इसके पीछे की वजह यह है, जब संसद भवन बनी तो इसके गुम्बद को ही इसका मेन पॉइंट माना गया, जिसकी वजह से उसे बहुत ऊंचा रखा गया। ये बात है 1921 की, जब हमारा देश आज़ाद भी नहीं हुआ था और उस वक्त एयर कंडीशनर तो होते नहीं थे और सीलिंग ऊंची होने के कारण पंखे लगाना काफ़ी मुश्किल था। वहीं बहुत ज़्यादा लंबे डंडों के सहारे पंखे लगाने से संसद की खूबसूरती पर असर पड़ रहा था। ऐसे में खंभों पर पंखे लगाने की तरकीब सोची गई। फिर क्या था, सेंट्रल हॉल की लंबाई को ध्यान में रखते हुए खंभे बनाए गए और उस पर उल्टे पंखे लटका दिए गए। जगह जगह कोनों पर आपको उल्टे पंखे लटके हुए नजर आएंगे जो कि हवा देते हैं। हालांकि बाद में वहां एयर कंडीशनर लगाने की बात हुई तो संसद की ऐतिहासिकता को बनाए रखने के लिए इन पंखों को उल्टा ही लगे रहने दिया गया।
और पार्लियामेंट की खूबसूरती और ऐतिहासिकता ऐसे ही बनी रही। चलिए, ये तो जान लिया आपने उल्टे पंखों की कहानी। अब ये भी जान लीजिए कि संसद भवन में आखिर इतना बड़ा गुंबद क्यों बनाया गया। तो इसके पीछे भी एक दिलचस्प बात है। क्या आपको मालूम है कि हमारे पार्लियामेंट का निर्माण एक मंदिर के तर्ज पर हुआ है? आपने सही सुना है। जी हाँ, हमारे देश का पार्लियामेंट जो बना हुआ है वो चौंसठ योगिनी मंदिर के आधार पे बना हुआ है। यही वजह है कि इस पार्लियामेंट में 101 खंभे लगे हुए हैं और इन्हीं खंभों के आधार पर ये टिका हुआ है। उसी तरह इसका गेट बेहद खूबसूरत बनाया गया है जो कि 144 खंभों पर टिका है। हमारा संसद भवन देश की ऐतिहासिक धरोहर है जो कि दुनिया के शानदार वास्तुकला के एक उत्कृष्ट नमूने को पेश करती है। तो आपने देखा किस तरह से हमारी देश का पार्लियामेंट अपने अंदर एक ऐतिहासिकता समेटे हुए है। इसके साथ साथ काफ़ी दिलचस्प बातें भी हैं जो कि आज से पहले शायद ही आपने सुनी हो या जानी हो।
तो देखा आपने, जहाँ से हमारा देश चलता है वहाँ पर उल्टे पंखे क्यों लगे हुए हैं। इसके साथ साथ आपको बहुत सारी जानकारी मिली होगी जो कि आज से पहले शायद ही आपने देखी या सुनी होगी। अगर आपने हमारे चैनल Radon Entertainment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ नीचे लगी हुई घंटी को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। इसके साथ साथ हमारी वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें।